नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand में रोज बढ़ रहा नियुक्ति पत्र पर विरोधियों को नहीं दिख रहा, Cm Hemant. मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने प्रोजेक्ट भवन में नियुक्ति पत्र वितरण कार्यक्रम के बाद पत्रकारों के सवालों का जवाब देते हुए विरोधी दल भाजपा पर जमकर निशाना साधा। उन्होंने कहा है कि कई विभागों में पहली बार नियुक्ति हुई है, इसी से अंदाजा लगाया जा सकता है कि विपक्ष किस आधार पर सड़कों पर उतरकर विकास का ढिंढोरा पीट रहा है। रोज नियुक्ति पत्र बढ़ रहा है, लेकिन प्रतिद्वंदियों को यह नहीं दिख रहा है। नियुक्ति के कई अवसर आगे दिखेंगे। मुख्यमंत्री ने कहा है कि उनकी सरकार ने डीएसपी, बीडीओ, सीओ समेत राज्य में पहली बार खेल पदाधिकारी, कृषि पदाधिकारी, लैब साइंटिस्ट की भी नियुक्ति की है। मुख्यमंत्री ने कहा है कि राज्य बनने के बाद पहली बार जेपीएससी की नियमावली बनी। इससे पहले जो भी बहाली होती थी वह कोर्ट कचहरी के चक्कर में फंस जाती थी। नियुक्ति पत्र बांटने का सिलसिला निरंतर जारी है। हमारी सरकार सिर्फ पढ़े लिखे अभ्यर्थियों को ही नहीं बल्कि कम पढ़े लिखे और मजदूर वर्ग के युवक युवतियों के लिए भी रोजगार का मार्ग प्रशस्त करने की जिम्मेदारी उठा रखी है। पारा शिक्षक संघों के बीच हुई वार्ता, पारा शिक्षक देंगे 507 रुपये हर माह। Jharkhand के पारा शिक्षकों को कल्याण कोष के लिए हर माह 507 रुपये देने होंगे। यह राशि उनके बैंक खाते से कटेगी और कल्याण कोष में जमा होगी। सेवानिवृत्ति के बाद पारा शिक्षकों को और मृत्यु के बाद उनके आश्रितों को राशि का भुगतान किया जाएगा। Jharkhand शिक्षा परियोजना परिषद और पारा शिक्षक संघों में हुई वार्ता में इस पर सहमति बनी है। बता दें, जेईपीसी की राज्य परियोजना निदेशक किरण कुमारी पासी की अध्यक्षता में आयोजित बैठक में स्पष्ट हुआ है कि दो हज़ार बावन तक सभी साठ हजार तीन सौ तीन पारा शिक्षक सेवानिवृत्त हो जाएंगे। अगले पाँच साल तक जो पारा शिक्षक सेवानिवृत्त होंगे उन्हें रिटायरमेंट के समय पचास हजार रुपये एक मुश्त दिए जाएंगे। मृत्यु होने के बाद उनके आश्रित को एक लाख रुपए मिलेंगे। अगले पाँच से दस साल के बीच सेवानिवृत्ति होने वाले पारा शिक्षकों को सेवानिवृत्ति के समय एक लाख रुपए और मृत्यु के बाद आश्रितों को एक एक लाख दिए जाएंगे। ईडी मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से पूछताछ को तैयार। Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को प्रवर्तन निदेशालय की तरफ से पांचवा समन जारी कर 4 अक्टूबर को एजेंसी के Ranchi स्थित दफ्तर में पूछताछ के लिए बुलाया गया है। हालांकि यह माना जा रहा है कि इस बार भी Cm Hemant एजेंसी के दफ्तर पूछताछ के सामना करने के लिए नहीं जाएंगे। इसके बावजूद ईडी ने सुरक्षा सहित तमाम तैयारी करके रखी है कि शायद सीएम आए। बता दें, Ranchi में हुए जमीन घोटाले में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से पांचवें समन पर पूछताछ की पूरी तैयारी ईडी ने की है। मुख्यमंत्री को भेजे गए पांचवें समन में ईडी ने उन्हें बुधवार को दिन के साढ़े दस बजे उपस्थित होने का नोटिस दिया है। सुरक्षा के लिए सीआरपीएफ भी बुधवार की सुबह से ही ईडी दफ्तर के बाहर तैनात रहेंगे।
Ranchi में चांडिल डैम विस्थापितों का धरना। Jharkhand में पूर्वी सिंहभूम के चांडिल डैम की वजह से 116 गांव के विस्थापितों हुए, लेकिन चार दशक के बाद भी उन्हें उचित मुआवजा नहीं मिल पाया है, जिस वजह से चांडिल क्षेत्र के रहने वाले सैकड़ों लोगों ने कई किलोमीटर पैदल मार्च कर राजभवन पहुंचकर राज्यपाल से न्याय की गुहार लगाई। बता दें, Jharkhand खनिज संपदाओं का प्रदेश है, इसलिए यहाँ पर कई तरह की केंद्र की योजना और परियोजना क्रियान्वित होती है। इसी के साथ कई निजी कंपनियों के भी प्लांट यहाँ पर स्थापित हैं और कंपनियाँ इसका लाभ भी उठाती है। इससे कहीं न कहीं Jharkhand के स्थानीय लोगों को समस्याओं का सामना करना पड़ता है। कुछ इसी तरह की समस्या लेकर Ranchi के राजभवन पहुँचे पूर्वी सिंहभूम जिला के लोगों ने राज्यपाल से न्याय की गुहार लगाई है। मुख्यमंत्री बुधवार को पलामू में दूध प्रोसेसिंग प्लांट का करेंगे उद्घाटन। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन बुधवार को पलामू आएंगे। सीएम पलामू पहुंचकर मेधा डेयरी के मिल्क प्रोसेसिंग प्लांट का उद्घाटन करेंगे। इस दौरान सीएम कई बड़ी घोषणा भी कर सकते हैं। सीएम के आगमन को लेकर पलामू डीसी शशि रंजन ने बुधवार को पदाधिकारियों के साथ बैठक की है, जिसमें पलामू एसपी समेत कई पदाधिकारी मौजूद थे। बता दें, पलामू के चियाकी के गनके में मेधा डेयरी के मिल्क प्रोसेसिंग प्लांट को स्थापित किया गया है। इस मिल्क प्रोसेसिंग प्लांट का Cm Hemant सोरेन उद्घाटन करेंगे। इस दौरान मुख्यमंत्री के साथ राज्य के कई मंत्री भी मौजूद रहेंगे। इससे पहले सितंबर महीने में मिल्क प्रोसेसिंग प्लांट के उद्घाटन का कार्यक्रम तय किया गया था, लेकिन वह रद्द कर दिया गया था। Jharkhand में एक सौ बावन बीडीओ की ट्रांसफर पोस्टिंग। Jharkhand में एक सौ बावन बीडीओ का तबादला मंगलवार को किया गया है। ग्रामीण विकास विभाग की ओर से इसकी अधिसूचना जारी कर दी गई है। धीरज कुमार को बुढ़मू का बीडीओ बनाया गया, वहीं खगेश कुमार को चतरा के कुंदा से स्थानांतरित करते हुए सोनाहातू Ranchi का बीडीओ बनाया गया। वहीं विजय कुमार ओरमांझी Ranchi के बीडीओ बनाए गए। वहीं संजीत कुमार सिंह को कांके Ranchi का बीडीओ बनाया गया है। बता दें, Jharkhand के ग्रामीण विकास विभाग की ओर से एक सौ बावन प्रखंड विकास पदाधिकारियों का मंगलवार को तबादला कर दिया गया। इसकी अधिसूचना जारी कर दी गई है। Jharkhand में शिक्षक समेत कई पदों पर होगी बम्पर बहाली। Jharkhand के Cm Hemant सोरेन ने मंगलवार को Ranchi में आयोजित कार्यक्रम में Jharkhand नगरपालिका सेवा के सैंतालीस सहायक अभियंताओं एवं वाणिज्य कर विभाग अंतर्गत लिपिकीय सेवा संवर्ग के छियालीस निम्न वर्गीय लिपिक के पद पर चयनित अभ्यर्थियों को नियुक्ति पत्र सौंपा। इस तरह मुख्यमंत्री ने कुल तिरानवे अभ्यर्थियों को नियुक्ति पत्र दिया। Cm Hemant सोरेन ने कहा है कि ये पहला मौका नहीं है जब वे नियुक्ति पत्र सौंप रहे हैं। इससे पहले भी बड़ी संख्या में युवाओं को नियुक्ति पत्र सौंपा गया है। उन्होंने कहा है कि आने वाले दिनों में शिक्षक समेत विभिन्न विभागों में बड़ी संख्या में सरकारी बहाली होगी। इसके साथ ही सरकार रोजगार मेला के जरिए भी युवाओं को रोजगार दे रही है। उन्होंने कहा है कि सरकारी नियुक्तियों के साथ साथ निजी क्षेत्रों में भी बड़ी संख्या में स्थानीय युवक युवतियों को रोजगार से जोड़ा जा रहा है।
बिहार के बाद Jharkhand में भी जातीय गणना की मांग तेज। बिहार में जातीय गणना की रिपोर्ट जारी होने के बाद Jharkhand सहित देश भर में यह मुद्दा सुर्खियों में है। राजनीतिक दलों के साथ साथ सामाजिक क्षेत्र से जुड़े लोग अपनी अपनी राय रख रहे हैं। इस सब के बीच Jharkhand में भी जातीय गणना की मांग तेज होने लगी है। कांग्रेस के बाद सत्तारूढ़ Jharkhand मुक्ति मोर्चा और राजद ने भी इस पर सहमति जताते जातीय गणना की मांग की है। बता दें, राजद नेता और Hemant सरकार के कैबिनेट मंत्री सत्यानंद भोक्ता ने बिहार की तर्ज पर Jharkhand में जातीय गणना कराने की मांग करते हुए कहा है कि इस संबंध में वो मुख्यमंत्री के समक्ष अपनी बात को रखेंगे और कैबिनेट में इस पर विचार विमर्श किया जाएगा। लगातार बारिश से Ranchi के डैमों का जलस्तर खतरे के करीब। राजधानी Ranchi में लगातार बारिश की वजह से सभी तालाब और डैम पानी से लबालब भर गए हैं। राजधानी के तीनों डैम की बात करें तो हटिया डैम, कांके डैम और रुक्का डैम में लगातार जलस्तर बढ़ रहा है। लगातार बारिश से कांके डैम अपने अधिकतम क्षमता से मात्र एक फीट कम है, तो वहीं रुक्का डैम अपने अधिकतम क्षमता से तीन फीट कम है। साथ ही हटिया डैम का पानी खतरे के निशान से मात्र नौ फीट कम है। ऐसे में यदि बारिश जारी रही तो डैम के फाटक खोलने पड़ेंगे। बता दें, इस संबंध में रुक्का डैम से वाटर सप्लाई और सिंचाई का कार्य देख रहे मैनेजर सह एग्जीक्यूटिव चंद्रशेखर कुमार बताते हैं कि वर्तमान में रुक्का डैम का जलस्तर मात्र खतरे के निशान से तीन फीट कम है। 2002 से 2023 तक लगातार आतंकी कनेक्शन में हजारीबाग का नाम। आतंकियों की गिरफ्तारी को लेकर एक बार फिर से Jharkhand का हजारीबाग शहर चर्चा में है। दिल्ली पुलिस की स्पेशल सेल के द्वारा गिरफ्तार किए गए तीनों आतंकियों में से शहनवाज आलम उर्फ अब्दुल्ला हजारीबाग का रहने वाला है। अब्दुल्ला के ऊपर एनआईए ने तीन लाख रुपए का इनाम भी रखा था। बता दें, आतंकी कनेक्शन को लेकर एक बार फिर से Jharkhand का हजारीबाग शहर चर्चा में है। दिल्ली से गिरफ्तार आतंकी शहनवाज आलम उर्फ अब्दुल्ला हजारीबाग के पेलावल का रहने वाला है। उसका नाम पाँच पूर्व ही आतंकियों की लिस्ट में सामने आया था, जिसके बाद से वह फरार चल रहा था। Ranchi में अतिक्रमण के खिलाफ पुलिस ने चलाया अभियान। राजधानी Ranchi में आयोजित होने वाले एशियन महिला हॉकी चैंपियनशिप और दुर्गा पूजा को देखते हुए Ranchi पुलिस ने अतिक्रमण के खिलाफ बड़ा अभियान शुरू किया है। Ranchi एसएसपी चंदन सिन्हा की अगुवाई में मंगलवार को अतिक्रमण के खिलाफ अभियान चलाया गया, जिसमें शहर के सभी थानेदार शामिल हुए। बता दें, राजधानी Ranchi में 27 अक्टूबर से लेकर 5 नवंबर तक होने वाले एशियन महिला हॉकी चैंपियनशिप को लेकर Ranchi पुलिस तैयारी में जुट गई है। मंगलवार को Ranchi के सीनियर एसपी चंदन सिन्हा के नेतृत्व में शहर की सड़कों को अतिक्रमण मुक्त बनाने के लिए बड़ा अभियान शुरू किया गया है।
पारा शिक्षकों को Ranchi जेएमएम कार्यालय से जबरन निकाला। वेतनमान की मांग को लेकर लगातार सरकार पर दबाव बनाने की कोशिश कर रहे पारा शिक्षकों ने मंगलवार तीन अक्टूबर को सत्तारूढ़ दल Jharkhand मुक्ति मोर्चा कार्यालय का घेराव किया। हरमू स्थित Jharkhand मुक्ति मोर्चा के कैंप कार्यालय पहुँचे पारा शिक्षकों का गुस्सा तब बढ़ गया जब उन्हें कार्यालय के अंदर से बाहर निकाल दिया गया। बता दें, बारिश की वजह से कार्यालय के अंदर बैठे पारा शिक्षकों को झामुमो नेता विनोद पांडे के आते ही पुलिस भी पहुँच गई और पारा शिक्षकों को कार्यालय से बाहर निकलने के लिए कहा। इस दौरान आंदोलनरत सहायक अध्यापक बारिश होने की दुहाई देते रहे। इसके बावजूद उन्हें कार्यालय से बाहर जाने को कहा गया। झामुमो नेता के इस रुख से पारा शिक्षकों में खासा नाराजगी है। पारा शिक्षकों ने इसको लेकर सरकार और झामुमो नेताओं को जमकर खरी खोटी सुनाई है। जनता दरबार में मंत्री रामेश्वर उरांव ने सुनी लोगों की समस्याएँ। Jharkhand कांग्रेस इन दिनों जनता दरबार लगा रही है, जिसमें कांग्रेस के आलाकमान की तरफ से राज्य के मंत्रियों को यह जिम्मेदारी दी गई है कि ज़्यादा से ज़्यादा जनता दरबार लगाकर जन समस्याओं का समाधान करे। इसी को लेकर राज्य के वित्त मंत्री रामेश्वर उरांव ने जनता दरबार लगाया। बता दें, Ranchi में लगातार हो रही बारिश की वजह से जनता दरबार में ज़्यादा लोग नहीं पहुंचे। रामेश्वर उरांव ने बताया कि जो भी लोग आए थे उनकी समस्याएं सुनी गई। मंत्री ने कहा है कि लोगों की समस्याओं का समाधान करने के लिए अधिकारियों को दिशा निर्देश दिए जाएंगे ताकि ऐसी समस्याओं से लोगों को न जूझना पड़े। मासूम किशोरियों के साथ दो दिनों तक दुष्कर्म करते रहे छह दरिंदगे। Jharkhand के पश्चिमी सिंहभूम जिले में छह लड़कों द्वारा दो नाबालिग लड़कियों के साथ दरिंदगी करने का मामला सामने आया है। ग्रामीणों ने सभी आरोपियों को पकड़कर पुलिस के हवाले कर दिया है। पुलिस ने अब तक आरोपियों के नाम का खुलासा नहीं किया है। बता दें, गांव के एक व्यक्ति ने बताया है कि 29 सितंबर की शाम दोनों नाबालिग मजदूरी करके घर लौट रही थी। इसी दौरान पहचान के ही एक युवक से मुलाकात हुई। युवक ने उन्हें घर छोड़ने के बहाने अपने मोटरसाइकिल पर बैठा लिया। उसके बाद उन्हें घर नहीं छोड़कर मोटरसाइकिल में पेट्रोल भरने का बहाना बनाकर दूधबिला जंगल की ओर ले गया। वहां उसने अलग अलग गांवों से अपने अन्य पांच साथियों को भी बुला लिया। आयुष्मान योजना में फर्जीवाड़ा करने वाले 421 अस्पतालों पर कसा शिकंजा। Jharkhand स्टेट आरोग्य सोसाइटी द्वारा आयुष्मान भारत योजना के तहत राज्य के अस्पतालों द्वारा नियमों का पालन नहीं करने पर की गई कार्रवाई को लेकर केंद्रीय राष्ट्रीय स्वास्थ्य प्राधिकरण ने राज्य को सम्मानित किया है। सोसाइटी ने राज्य के चार अस्पतालों को आयुष्मान योजना से निलंबित कर दिया है, जबकि 250 से अधिक अस्पतालों से गड़बड़ी करने पर स्पष्टीकरण मांगा गया। वहीं अठहत्तर अस्पतालों को योजना की सूची से बाहर कर दिया गया है, जिनमें Ranchi के नौ अस्पताल शामिल हैं। इसके साथ ही नवासी अस्पतालों से लगभग निन्यानवे पॉइंट छः पाँच लाख रुपए जुर्माना वसूल किया गया है।
कुपोषित बच्चों व एनीमिया पीड़ित महिलाओं का होगा सर्वे। महिला बाल विकास एवं सामाजिक सुरक्षा विभाग की राज्य अनुश्रवण एवं क्रियान्वयन समिति की बैठक मंगलवार को प्रोजेक्ट भवन सभागार में हुई। महिला बाल विकास एवं महिला सुरक्षा विभाग के सचिव कृपानंद झा ने कहा है कि Jharkhand में कुपोषित बच्चों और एनीमिया पीड़ित महिलाओं का सर्वे कर उनकी पहचान करें और हेल्थ वर्कर्स इनके स्वास्थ्य की जांच कर डाटा तैयार करें। उन्होंने कहा है कि बच्चे व परिवार देश के भविष्य होते हैं। बच्चों को कुपोषण से बचाना राज्य सरकार की प्राथमिकता है। बच्चों को कुपोषण से बचाने के लिए विभाग पूरी तत्परता, सजगता और प्रतिबद्धता से कार्य कर रहा है। राज्य को हर हाल में कुपोषण मुक्त करने की दिशा में कार्य करना है। पति की मौत की खबर सुन पत्नी ने भी तोड़ा दम। कोडरमा जिले के नगर पंचायत क्षेत्र अंतर्गत लंगरा पीपर से एक मार्मिक और अचरज भरा मामला सामने आया है। यहाँ एक महिला को जैसे ही उसके पति की मौत की खबर मिली, उसने भी दम तोड़ दिया। महिला का नाम जीतनी देवी था, जिसकी उम्र करीब सड़सठ साल रही होगी। वहीं पति का नाम मोहन पंडित था, जिसकी उम्र करीब सत्तर साल रही होगी। परिजनों ने बताया है कि पति मोहन पंडित की मौत की खबर सुनते ही पत्नी जीतनी देवी की भी सांसें उखड़ गई। साथ जीने और मरने की सालों पहले खाई कसम को इस दंपति ने सही साबित कर दिखाया है। Jharkhand में पहली बार सत्रह एलिफेंट कॉरिडोर चिन्हित। Jharkhand में वन्य जीव की बात हाथी मानव संघर्ष की चिंता से जुड़ी है। पहली बार Jharkhand में सत्रह जबकि देश में 150 एलिफेंट कॉरिडोर चिन्हित किए गए। इससे पहले वन विभाग की ओर से एलिफेंट कॉरिडोर पर स्पष्ट बात नहीं की जाती थी। ऐसा राज्य या केंद्र की ओर से इस दिशा में आधिकारिक पहल नहीं होने के कारण होता रहा है। हाल में भारतीय वन्य जीव संस्थान ने देश भर में हाथियों की गतिविधियों के आधार पर मौका मुआयना करने के बाद एलिफेंट कॉरिडोर ऑफ इंडिया 2023 report केंद्र सरकार को सौंपी है। चिन्हित कॉरिडोर की सूची राज्य की उपलब्ध करा दी गई है। धन्यवाद।